अगर आप यूट्यूब, Facebook, Instagram या अन्य कोई Social media ऐप चलाते हैं तो ये न्यूज़ आपके लिए ही है। हेलो, नमस्कार, जय हिंद। सरकार के द्वारा पार्लियामेंट में प्रसारण सेवा विनियमन विधेयक 2024 पेश किया गया है, जो Social media को कंट्रोल करता है। ये कैसा प्रावधान करता है विधेयक, अगर आप Social media चलाते हैं तो आपकी दिनचर्या पर इससे क्या फर्क पड़ेगा, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे।
से और इस
तो वीडियो में बने रहें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिल पाए।
क्या है?
द इंडियन एक्सप्रेस का न्यूज है, why has the draft broadcasting services bill 2024 raised concerns of freedom of speech. इस वीडियो को देख लेने के बाद आप भी कमेंट बॉक्स में जवाब देंगे, क्या ये बिल फ्रीडम ऑफ स्पीच को दबाने की कोशिश कर रहा है, क्या अनुच्छेद 19 का उल्लंघन करता है ये?
कि क्या
देखिए, प्रसारण सेवा विनियमन विधेयक 2024 ये बिल का नाम है, प्रसारण सेवा विनियमन विधेयक 2024। Social media खाते एवं ऑनलाइन वीडियो निर्माता कानून के दायरे में आ जाएंगे इसके द्वारा। इस बिल के द्वारा जो भी Social media यूजर्स हैं, जैसे यूट्यूब, Facebook, Instagram, Twitter इत्यादि जो भी Social media चलाते हैं, उन Social media एवं ऑनलाइन वीडियो निर्माता जो भी ऑनलाइन वीडियो क्रिएट करते हैं, जैसे मैं ऑनलाइन वीडियो क्रिएट कर रहा हूं आप लोगों के लिए, जिसे आप लोग देख रहे हैं, तो इस प्रकार से कोई भी ऑनलाइन ऑनलाइन वीडियो क्रिएटर कानून के दायरे में आ जाएगा।
ओ
इस कानून के दायरे में ओटीटी कंटेंट, ओटीटी भी इस दायरे में आएगा और डिजिटल समाचार कानून, डिजिटल रूप से जो समाचार दिए जा रहे हैं, न्यूज बताए जा रहे हैं, तो वो न्यूज समाचार भी डिजिटल वाले सब इस कानून के दायरे में आ जाएंगे। होगा इसके संबंध में प्रावधान क्या किया गया है, समाचार और समसामयिक मामलों के संबंध में ये क्या कहता है, नवीनतम या उल्लेखनीय ऑडियो, नवीनतम यानी कि नया आइडिया कोई या वीडियो या उल्लेखनीय ऑडियो वीडियो या वीडियो, या तो ऑडियो हो, ऑडियो मतलब जिसे सुना जा सके, वीडियो जिसे देखा जा सके, या तो ऑडियो वीडियो कार्यक्रम जिसमें सुनने की भी व्यवस्था हो, देखने की व्यवस्था है, जिस वीडियो का आप देख रहे हैं इसमें देखने की भी व्यवस्था है और सुनने की भी व्यवस्था है। रेडियो पर आप सिर्फ सुन पाते हैं, देखने की व्यवस्था वहां पर नहीं होती है, तो रेडियो की भी इसके अंतर्गत आ जाएगा। कुछ ऐसे भी चीज़ें होती हैं जो जिसमें आवाज़ की जरूरत नहीं होती है, आप म्यूट करके भी देख पाते हैं, आप अच्छी तरह समझ लेंगे तो वो भी चीज़ें, यानी कि जहाँ पर ऑडियो नहीं भी होगा सिर्फ विजिबल होगा, वो भी इसी में आ जाएगा, यानी कि वीडियो किसी के भाषण को उठाकर उसमें से विश्लेषित किया जाता है, उसको उसका विश्लेषण किया जाता है, उसमें क्या सही बोले क्या गलत बोले, उस समाज के लिए क्या बोले सही है क्या गलत है इत्यादि चीज़ें, उसका विश्लेषण के साथ संबंधित कोई वीडियो हो तो विश्लेषण सहित लाइव कार्यक्रम भी आ जाएगा।
जाता है
सामाजिक राजनीतिक घटना कार्यक्रम भी आ जाएगा, तो समाज से और राजनीति से जो संबंध रखता है घटना कार्यक्रम ये भी इसमें आ जाएगा। आर्थिक सांस्कृतिक कार्यक्रम आ जाएगा, यानी तो बचा ही फिर क्या <laughs> सब कुछ तो आई है, बचा ही क्या। प्रसारण नेटवर्क पर प्रसारित या पुनः प्रसारित कार्यक्रम, प्रसारण नेटवर्क पर प्रसारित यानी कि प्रसारण नेटवर्क जैसे आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो कैसे देख पा रहे हैं, एक नेटवर्क के माध्यम से, किस नेटवर्क से, यूट्यूब नेटवर्क के माध्यम से, तो किसी भी नेटवर्क के माध्यम से या पुनः प्रसारित कार्यक्रम, कोई वीडियो प्रसारित किया और उसको लेकर कोई दोबारा चला दिया उसी चीज को, तो कहेगा कि हम हमने तो प्रसारित नहीं किया, हमने तो पुनः प्रसारित किया, दोबारा प्रसारित किया, तो रीयूज्ड हमने किया, तो वो भी रीयूज्ड भी इसी में आ जाएगा।
तो
डिजिटल समाचार प्रसारक नई श्रेणी है।
ये तो
दरअसल ये बिल जो है 2023 में भी आया था, हालांकि 2023 में लागू नहीं किया गया इसे, इसे पुनः 2024 में लाया गया है। तो जो 2023 में आया था तो 2023 में ये सब कुछ 2023 में भी था प्रावधान, लेकिन ये जो प्रावधान था डिजिटल समाचार प्रसारक, ये 2023 में नहीं था, केवल 2024 में है। ये नई श्रेणी लागू की गई है। कोई भी व्यक्ति जो व्यवस्थित व्यवसाय, पेशेवर या वाणिज्य गतिविधियों के हिस्से के रूप में ऑनलाइन पेपर या समाचार पोर्टल या Social media मध्यस्थ, Social media मध्यस्थ का मतलब कि यूट्यूब एक मध्यस्थ हो गया हमारे और आपके बीच में, या अन्य समान माध्यम से समाचार या समसामयिक, यानी समसामयिक का मतलब करेंट, समसामयिक कार्यक्रम प्रसारित करता हो तो इस प्रकार का, तो उस वो सब इसी श्रेणी में आ जाएगा।
व्यवसाय मध्यस्थ
व्यवस्थित व्यवसाय का मतलब वो होता है कि ऐसी गतिविधियां जहां पर योजना या विधि या निरंतरता लागू होती है उसे ही व्यवसायिक गतिविधि कहा जाता है। तो इसकी कानूनी जिम्मेदारियां क्या होगी? देखिए, यदि कोई क्रिएटर डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर के रूप में वर्गीकृत हर तो उसे, अगर कोई क्रिएटर डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर में आता है तो उसे कानून का पालन करना पड़ेगा। अपने काम के बारे में सूचना प्रसारण मंत्रालय को बताना होगा। 2023 में इसके लिए सीमा निर्धारित की गई थी, जो 2023 वाला विधेयक आया था उसके में सीमा निर्धारित की गई थी। सीमा का मतलब सीमा भी कंफर्म नहीं किया गया था, लेकिन सीमा लगाई थी कि आगे सरकार सीमा लगाएगी। अब किस वो हो सकता है सरकार लगाती कि, कि जिसका एक लाख सब्सक्राइबर होगा उसके लिए होगा, जिसका दस हज़ार या सब्सक्राइबर होगा उसके लिए, या कुछ भी सरकार लगाती, तो वो हालांकि वो हुआ नहीं, लागू नहीं हुआ, तो उसमें सीमा निर्धारित थी। लेकिन 2024 में इस समय जो आ रहा है इसमें सीमा का कोई प्रावधान नहीं है, यानी कि चाहे दो सब्सक्राइबर हो, चाहे 2000, चाहे दो लाख, चाहे दो मिलियन, इसमें सीमा का कोई प्रावधान नहीं हो। अगर यूट्यूब की बात करें, इसी प्रकार से Facebook, उसी प्रकार से Instagram, सबके लिए तो सीमा का कोई लिमिट नहीं है। तो सीमा का जब कोई लिमिट नहीं है तो सबके लिए फिर लागू हो जाएगा, जो भी डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर के अधीन आएंगे उन सब के लिए लागू हो जाएगा। कम से कम एक कंटेंट मूल्यांकन समिति बनानी होगी, सभी को कम से कम से कम एक समिति बनानी होगी जो उनके कंटेंट का मूल्यांकन करेगी कि कंटेंट में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, तो कंटेंट का मूल्यांकन करेगी। और मज़ेदार बात यह है कि इस समिति को खर्चा भी खुद ही देना पड़ेगा, इस समिति का खर्चा भी उठाना पड़ेगा। और इतना ही नहीं, एक और मज़ेदार बात यह है कि कोई आदमी कहेगा अपने चाचा को अध्यक्ष बना देते हैं, अपने मम्मी को सदस्य बना देते हैं, अपने दीदी को या सदस्य बना देते हैं, अपने भैया को सदस्य बना देते हैं, तो सभी अपने परिवार वालों को ही कंटेंट मूल्यांकन समिति बना देगा, तो ऐसा नहीं माना जाएगा। इसमें जितने भी सदस्य होंगे कंटेंट मूल्यांकन समिति में, सभी अलग-अलग सामाजिक समूहों से होंगे, अलग अलग समाजी समूहों से, यानी कि कोई एससी से होगा, कोई एसटी से होगा, कोई अल्पसंख्यक से होगा, कोई महिला से होगा, कोई पुरुष से होगा, यानी कि अलग अलग समुदाय से होगा। आप चाहेंगे अपने ही परिवार वालों को इस समिति में रख लें तो नहीं चलेगा। तो इस समिति में शामिल लोगों के नाम मंत्रालय को साझा करना पड़ेगा। गठन न करने पर जुर्माना भी लगाया जाएगा। पहली बार में तो 50 लाख का जुर्माना लगाया जाएगा और दूसरी बार में पाए जाते हैं तो दूसरी बार में ढाई करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। दूसरी बार के लिए समय सीमा तीन वर्ष निर्धारित की गई है। अब विनियमन की आवश्यकता क्यों है? इसके विनियमन की आवश्यकता क्यों है? देखिए, सरकार का विचार यह है, सरकार ये मानती है कि यूट्यूब कंटेंट का माध्यम देश के आंतरिक लोकतंत्र को प्रभावित कर रहा है। सरकार का ऐसा तर्क है कि यूट्यूब कंटेंट का जो माध्यम है या Facebook कंटेंट का जो माध्यम है आंतरिक लोकतंत्र को प्रभावित कर रहा है, जबकि हकीकत ये नहीं है।
के उस सर
हकीकत तो आप भी जानते हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव में सरकार बैसाखियों पर आ गई है <laughs> और बैसाखियों पर आई भी इसी यूट्यूब के परिणाम स्वरूप ही है, क्योंकि मेन स्ट्रीम की मीडिया तो घुटने टेक चुकी थी, वो तो गोदी मीडिया हो चुकी थी, केवल Social media ही बची थी और Social media ने ही करके सरकार को बैसाखियों के सहारे ला दिया।
मैंने
एक तरफ नीतीश कुमार के बैसाखी लगी हुई है, एक तरफ चंद्रबाबू नायडू के बैसाखी लगी हुई है। मेन रीजन तो ये लोग मानते हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन लोग मानते हैं कि मेन रीजन ये है। मेन इस अधिनियम में विदेशी निर्माता भी कानून के दायरे में आएंगे। जो भारत के बाहर रह रहे हैं उन्हें कैसे दायरे में लाएंगे? तो एक बड़ा चैलेंज है कि जो विदेशी कंटेंट क्रिएटर हैं उनको इस दायरे में कैसे लाएंगे, ये एक बड़ा चैलेंज है। अब देखना यह है कि विदेशी कंटेंट क्रिएटर को कैसे इस दायरे में लाया जाता है। संभव यही होगा कि मध्यस्थ के जरिए लाया जाए। मध्यस्थ का मतलब जिस माध्यम पर, जैसे यूट्यूब, Facebook एक मध्यस्थ हो गया। Social media कंपनियों को क्या करना होगा? जो Social media कंपनी है, देखिए Social media कंपनी जैसे Facebook, जैसे यूट्यूब, जैसे एक्स, एक्स Twitter को कहा जाता है, आप खूब अच्छी तरह जानते हैं। Facebook, यूट्यूब, एक्स जैसे ऑनलाइन मध्यस्थों को तीसरे पक्ष की सामग्री के लिए उत्तरदायित्व से छूट दी गई है। यानी कि Facebook को, यूट्यूब को, एक्स को, Instagram को, इन सबको क्या किया गया है कि इनको छूट दी गई है रिस्पॉन्सिबिलिटी से कि आपका उत्तरदायित्व तो नहीं होगा, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी यदि मध्यस्थ का कार्य संचार प्रणाली तक पहुंच प्रदान करना सीमित है, जिसके माध्यम से तीसरे पक्ष द्वारा उपलब्ध कराई गई जानकारी है लघु रूप में हो। चीज ऐसे कोई कंटेंट क्रिएट करता है तो आप उसको रोकते हैं, आप उसको बढ़ावा नहीं देते हैं, आप इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी से आपको छूट मिल जाएगी।
यानी
इसकी ऐसे कानून के संबंध में अन्य देशों की स्थिति क्या है? तो अमेरिका की अगर बात करें तो संघीय संचार आयोग है वहाँ का और मीडिया ब्यूरो है। तो संघीय संचार आयोग और मीडिया ब्यूरो ये प्रसारण रेडियो और टेलीविजन स्टेशनों को नियंत्रित करते हैं, कंट्रोल करते हैं, रेडियो स्टेशन को और टेलीविजन स्टेशन को, बाकी Social media को कंट्रोल नहीं करती है।
सिंगापुर सिंगापुर में ऐसा प्रावधान है, पारंपरिक प्रसारण और ओटीटीपी कंटेंट प्रदाता दोनों ही देश के प्रसारित कानून के अंतर्गत आते हैं। पारंपरिक प्रसारण जैसे मेन स्ट्रीम की मीडिया, तो मेन स्ट्रीम की मीडिया यानी कि पारंपरिक प्रसारण और ओटीटी कंटेंट प्रदाता इसके अंतर्गत आते हैं सिंगापुर में। हमारे यहाँ ज़्यादा समस्या हो रही है। इस कानून के बारे में आपका क्या विचार है, आप क्या सोचते हैं इसके बारे में कमेंट में जरूर कुछ लिखेंगे। इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिल पाए। Dron GS research centre के साथ बने रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।